Hello friends, welcome to my channel craftingalishajain20। तो आज हम बनाएंगे एक bedsheet organiser. तो चलिए स्टार्ट करते हैं उसको बनाना। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने 12 बाय 13 इंचेस के दो क्विल्टेड पीसेस ले लिए हैं। ये मेरा अपर पोर्शन हो गया और ये वाला मेरा नीचे वाला।
अब यहाँ पर हमें 10.5 इंचेस बाय 13 इंचेस का एक क्विल्टेड पीस चाहिए होगा, जिसका प्लेन पीस मैंने ऑलरेडी अटैच्ड किया हुआ है।
इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे 16 बाय 9.5 इंचेस के दो क्विल्टेड पीसेस। 16 हो गया यहाँ से हमारा और यहाँ से हम लेंगे 9.5 इंचेस। तो यहाँ पर हमारे इसके दो क्विल्टेड पीसेस हो चुके हैं। यहाँ पर इसी के साथ हमें इसके दो प्लेन पीसेस भी लेने हैं, 16 बाय 9.5 सेम मेजरमेंट के। दो इसके साथ के ही प्लेन पीस लेंगे हम। अब हमें यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट शीट की ज़रूरत है, जिसका मैंने यहाँ पर मेजरमेंट 7.5 बाय 9.5 इंचेस रखा है। तो ये तीनों में मैंने प्लेन पीस अटैच किया हुआ है, पर ये दोनों में मैंने प्लेन पीस नहीं लगाया। तो ये आप अलग से जो मैंने मेजरमेंट बताया था वो ले लीजिए। अब हम ये वाला पीस लेंगे अपना और ये ट्रांसपेरेंट शीट लेंगे। तो इसको ऐसे करके इसके ऊपर रखेंगे। अब इसके बाद हम अपना जो प्लेन पीस था मेरे पास उसको इसके ऊपर ऐसे करके उल्टा रखेंगे। उल्टा रखने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। ये देखिए यहाँ पर सिलाई लगा दी मैंने और अब इसको हम सीधा कर लेंगे। ये देखिए मैंने सीधा कर लिया। अब इसके बाद अच्छे से इसको पहले सीधा कर लीजिए। अब इसके बाद यहाँ पर प्रेस्टीज दे दीजिए और यहाँ पर पूरा सिलाई लगा दीजिए और क्विल्ट भी आप कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपना दूसरा क्विल्टेड पीस ले लेते हैं और इसको ऐसे करके इसके ऊपर उल्टा रख देते हैं। अब इसके बाद हम अपना प्लेन पीस लेंगे। प्लेन पीस इसके नीचे लगाने के लिए तो इसको हम ऐसे करके इसके नीचे रख देंगे और इसको ऊपर रख के इसको ऐसे, ये देखिए तीनों मैंने ऐसे करके लगा दिया है। अब इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे हम। अब यहाँ पर प्रेस्टीज दे देंगे और सारा यहाँ से सिलाई कर देंगे। तो अब इसके बाद हम इसके ऊपर जिप रख के उल्टा जिप रखना है और पूरा यहाँ से सिलाई लगा देना है।
तो ये देखिए मेरा सिलाई लग चुका है यहाँ पर, ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अब हम इसके ऊपर प्रेस स्टिच दे देंगे और अब हम ये अपने दो क्विल्टेड पीसेस लेंगे, एक ये और एक। तो दोनों पीसेस को हम ऐसे करके एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और यहाँ से हम सिलाई लगा देंगे। तो जब हम खोलेंगे इसको ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब हम ये अपना ये जिप वाला पीस लेंगे, इसको ऐसे करके फोल्ड करेंगे और मार्क लगा देंगे यहाँ पर। दोनों तरफ में हम मार्क लगा देंगे। यहाँ पर लगाया मैंने और नीचे में। अब इसके बाद हम इसको साइड में रखते हुए इस पीस को लेंगे और इधर भी हम मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने मार्क ऑलरेडी लगाया हुआ है, पर मैं फिर से आपको एक बार दिखा देती हूँ। ऐसे करके फोल्ड कीजिए और यहाँ पर मार्क लगा दीजिए। अब इसके बाद हम इस वाले मार्क को, ये जो नीचे वाला मार्क है ना, उसके साथ मिलाएंगे। सीधा ही मिलाना है, ऐसे करके मिला लिया। अब इसके बाद इसके ऊपर हम नॉर्मली सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर पहले मैं क्लिप्स की मदद से इसको पूरा अटैच कर लूँगी, उसके बाद मैं इसके ऊपर सिलाई लगाऊंगी। तो यहाँ पर पहले हम अटैच कर लेते हैं इसको, यहाँ से भी हम इसको पूरा अटैच कर लेते हैं। ऐसे जोड़ते जाइए और क्लिप्स की मदद से इसको अटैच करते जाइए। तो यहाँ से देखिए मैंने क्लिप्स अटैच कर लिया और अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा दूँगी, से लेकर यहाँ तक। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ से मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया है, बस थोड़ा सा ये सिलाई लगा के फिर छोड़ दिया। अब यहाँ से मुझे ये ऐसे करके लाइन को मार्क कर लेना है। यहाँ जहाँ पर लाइन बन रहा है ना, पूरा एकदम एज बन रहा है, वहाँ पर मुझे लाइन लगा लेना है। यहाँ से मैं थ्री थ्री इंचेस पे दोनों पे मार्क कर रही हूँ। अब इसके बाद हमें ये जो ऊपर वाला इसका पोर्शन है ना, यहाँ से हमें ये दोनों तरफ से मार्क करना है। तो ये वाला पोर्शन जो है मैं आपको मार्क करके दिखा देती हूँ। यहाँ से मैंने तकरीबन वन इंचेस पर मार्क लगाया है। ये देखिए पूरा में मार्क लगा लीजिए। तो ये देखिए लग गया मार्क। ये मैंने हैंडल लगाने के लिए यहाँ पर मार्क लगाया है। तो यहाँ पर मुझे दो हैंडल चाहिए। पहले तो मुझे 16 इंचेस के दो हैंडल चाहिए, उसके बाद 25 इंचेस के दो हैंडल चाहिए। यहाँ पर मैं एक हैंडल को यहाँ पर ऐसे करके अटैच कर दूँ। यहाँ पर चाहे क्रॉस लगा दीजिए। जो 16 इंचेस का हैंडल है वो हम यहाँ पर अटैच करेंगे। ये दोनों हैंडल इधर और एक इधर अटैच कर दीजिए।
ये देखिए यहाँ पर अटैच कर दीजिए। अब इसके बाद हम 25 इंचेस का अपना हैंडल लेंगे। तो इसको हम इसके नीचे रखते हुए मैंने एक तरफ ही सिलाई लगाई है, उसके बाद मैंने इसको इसके नीचे रख दिया, इस प्रकार से ऐसे नीचे रख दिया। लाइक मेरा जो हैंडल्स का एजेस था ना, वहाँ पर मैंने सिलाई लगा दिया। अब इसको नीचे डालकर मैं सिलाई लगा दूंगी यहाँ पर। तो ये देखिए मेरा दोनों हैंडल्स एकदम अटैच हो चुका है। हैंडल्स अटैच हो गया हमारा। अब इसके बाद हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो ये जो मैंने थोड़ा-थोड़ा साइड से छोड़ा था ना, उसको छोड़ दीजिए और यहाँ से हम इस दोनों लाइक एजेस को मिलाकर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर पहले मैं क्लिप्स अटैच कर देती हूँ, उसके बाद यहाँ पर मैं सिलाई लगा दूँगी। देखिए क्लिप्स अटैच कर दिया मैंने दोनों तरफ से। अटैच हो गया मेरा। अब हम सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। ये देखिए मेरा सिलाई लगाने के बाद ये कुछ ऐसा दिख रहा है। तो अब यहाँ पर हम अपना फ्रंट पीस लेंगे, इसको ऐसे करके फोल्ड करेंगे। जो हमने क्विल्टेड पीस पहले लिए थे ना दो, उनमें से ही एक क्विल्टेड पीस लेना है। उसके बाद यहाँ पर इसको फोल्ड करके हम इसका मिडल निकालेंगे। यहाँ से मार्क कर लीजिए और यहाँ से सब जगह से मार्क्ड हो गया मेरा, चारों जगह से, चारों से जगह से ही मैंने मार्क कर लिया है। अब इसके बाद इसको मार्क को मार्क के साथ मिलाते हुए हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने, मैं सब मार्क्स को आपस में मिलाऊंगी और सिलाई लगा दूंगी। तो यहाँ से मिलाएंगे और पहले तो हम ऊपर वाले मिडल को मिडल से मिलाकर सिलाई लगा देंगे, उसके बाद जिप वाला पोर्शन जोड़ेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने पूरा जोड़ दिया है और ये एकदम रेडी है। आप इसमें कोई भी सामान डालकर आराम से रख सकते हैं। अब हम इसके ऊपर अपना कोर अटैच करेंगे। तो कोर आप चाहे रेडीमेड ले लीजिए, चाहे घर से बनाकर खुद बनाकर ले लीजिए, उससे भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखेगा और रेडीमेड से भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखता है। तो यहाँ पर मैं अपना कोर अटैच कर दूँगी इसके ऊपर। पर देखिए मैंने अपनी कोर अटैच कर ली है और ये कुछ ऐसा दिख रहा है। मैं आपको इसे एक बार खोल कर दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। आप इसमें अपनी बेडशीट आराम से डाल सकते हैं, टावल्स भी चाहे तो हम डाल सकते हैं इसके अंदर, पर मैंने ये बेडशीट और एज अ bedsheet organiser बनाया है बेडशीट्स डालने के लिए। ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है।
तो आप भी ऐसा घर पे इजीली बना सकते हैं। आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा मेरा और भी वीडियोस देखने के लिए। फिर मिलती हूँ मैं आपको अपने अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।